हेलो फ्रेंड्स, Vardhan Academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पे बात करेंगे जो कि यूपी पीजीटी एग्जाम 2021 से संबंधित है। जैसा कि आप सभी को पता है, इसकी जो परीक्षा है वो 17 और 18 अगस्त को कंप्लीट हो चुकी है पीजीटी की, ठीक है। काफ़ी लोग पीजीटी के बारे में बताओ तो भी पूछते हैं कि सर ये टीजीटी है कि पीजीटी, ठीक है। तो पीजीटी के बारे में मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में हम लोग आज की वीडियो में बात करेंगे और लगभग सभी विषयों की जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो सबसे पहले देखिए, यहाँ पर मैंने जि-, जितनी भी जितने भी यहाँ पर एक्सपेक्टेड कट ऑफ जितने भी विषय हैं उसकी जो वैकेंसीज़ हैं उसके बारे में भी मैंने यहाँ पे बताया, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा है टोटल वैकेंसी उनचास और सत्ताईस, ठीक है, उनचास बालक वर्ग में और सत्ताईस यहाँ पर बालिका वर्ग में। तो इसके लिए कभी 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 ये होता है कि कुछ लोग इस पे मतलब कह देते हैं कि सर ये फेक, आप गलत डाटा बता रहे हैं। तो मैं पहले आप लोगों को ऑफिशियल दिखा देता हूँ, फिर सारी कट ऑफ आपको बताता हूँ। ये देखिए बिल्कुल सही, इसी के अकॉर्डिंग ये देखिए आपका ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन था उसमें ये वैकेंसीज दी गई थी, ठीक है। तो इसी के अकॉर्डिंग ये जितनी भी मैंने वैकेंसी बताई है सब इसी के अकॉर्डिंग बताई हैं, एक भी गलत नहीं है, ठीक है। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, समय ना बर्बाद करते हुए सीधे यहाँ पे चलिए सबसे पहले देख लेते हैं आर्ट, मतलब कला की। कला में वैकेंसी आपको बता दी है कि उनचास बालक वर्ग में है और सत्ताईस बालिका वर्ग में है, ठीक है। एक तरीके से देखा जाए तो ठीक ठाक वैकेंसी है। तो you are category में ये देखिए एक सौ पच्चीस क्वेश्चंस का पेपर होता है, तो ये क्वेश्चंस के हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि कितने क्वेश्चन आपके अगर सही हैं तो आप लोगों के लिए इंटरव्यू का कॉल आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए you are category आपका अट्ठासी से बानवे अगर क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप लोग इंटरव्यू के लिए तैयार रहिए, ठीक है। आगे देखते हैं, थोड़ा जल्दी जल्दी बता देते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पर मतलब आगे बहुत ज़्यादा सब्जेक्ट हैं तो सभी का बताना है, इसलिए थोड़ा सा टाइम आपका वेस्ट ना हो, ठीक है। ओबीसी का पचास, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस ये लगभग बराबर जाता है, तो पचासी से नब्बे अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो अपने आप को आप लोग सेफ जोन में समझ सकते हैं। एससी कैटेगरी में बयासी से चौरासी और एसटी कैटेगरी में अठहत्तर से इक्यासी अगर आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप लोगों के पास इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा। अब देखिए चार पाँच क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन प्लस माइनस कर लीजिएगा, बहुत ज़्यादा अगर अंतर हुआ, बहुत ज़्यादा होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा पाँच क्वेश्चन का होगा, लेकिन ऐसा होगा नहीं। जहाँ तक इत-, इसके बीच में ही आपकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो मैं बता रहा हूँ इतनी ही लगभग आपकी जाएगी इंटरव्यू के लिए, ठीक है। नेक्स्ट जो सब्जेक्ट है वो है हमारा फिजिकल सॉरी साइकोलॉजी, मनोविज्ञान, ठीक है। मनोविज्ञान में जो वैकेंसी है वो वो देख ले, लेते हैं पहले। बालक वर्ग में है पैंतीस और बालिका वर्ग में है बारह, ठीक है। एक तरीके से ठीक ठाक वैकेंसी है पीजीटी के हिसाब से अगर देखा जाए तो। यूआर कैटेगरी बयासी से छियासी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस अस्सी से चौरासी, एससी कैटेगरी पचहत्तर से उन्यासी और एसटी कैटेगरी इकहत्तर से चौहत्तर। अगर आपके इतने क्वेश्चन सही हो रहे हैं साइकोलॉजी में तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। टोटल वैकेंसी भी ठीक ठाक है एक पीजीटी के हिसाब से देखा जाए, और जो आपका एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो इससे ज़्यादा उम्मीद है कि नहीं जाएगा। चार पाँच नंबर का सिर्फ अंतर रह सकता है, प्लस हो सकता है, माइनस हो सकता है। माइनस तो नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी मैंने ठीक ठाक बनाई है, और यहाँ पर प्लस एक दो नंबर का हो सकता है, ठीक है।
हालांकि बयासी से छियासी मैंने पहले इतना मार्जिन कर दिया है, तो इससे ज़्यादा नहीं जाएगी, ठीक है। कुछ लोग बहुत हाई बता रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से बहुत हाई नहीं जाएगी, क्योंकि इंटरव्यू के लिए बुलाया जा रहा है, फाइनल कट ऑफ की बात यहाँ पे नहीं हो रही है। इंटरव्यू के लिए मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग बुलाए जाएंगे ना, तो उस हिसाब से यहाँ पे कट ऑफ इतनी ही जाएगी। होम साइंस का अब हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर वैकेंसी जो है बालक वर्ग में सिर्फ दो वैकेंसी है और बालिका वर्ग में ग्यारह है, ठीक है। बालक वर्ग में यहाँ पर बहुत कम यहाँ पर वैकेंसी है, दो ही हैं सिर्फ। तो यहाँ पर you are category देखिए चौरासी से अट्ठासी रहने वाला है, ठीक है, और मतलब चौरासी से अट्ठासी हैं, तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। ओबीसी में बयासी से छियासी, ईडब्ल्यूएस भी बयासी से छियासी, एससी कैटेगरी सतहत्तर से इक्यासी और एसटी कैटेगरी में चौहत्तर से अठहत्तर अगर क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो अपने आप को आप लोग सेफ जोन में समझ सकते हैं, ठीक है। You are ये एक तरीके से बालिका वर्ग के लिए मैंने बताया है, क्योंकि बालिका वर्ग में ग्यारह वैकेंसी हैं, बालक वर्ग में दो या तीन क्वेश्चन ज़्यादा ही मान के अपने चलिए, तभी आपका यहाँ पर इंटरव्यू के लिए कॉल आएगा, ये मान के चलिए, ठीक है। आगे देखते हैं हिस्ट्री में, हिस्ट्री में वैकेंसी ठीक बहुत अच्छी है एक तरीके से पीजीटी के हिसाब से, अड़सठ बालक वर्ग में और बालिका वर्ग में भी बाईस वैकेंसीज हैं यहाँ पर। तो you are category में बानवे से छियानवे, ठीक है। काफ़ी लोग यहाँ पर एक सौ पाँच, एक सौ दस भी बोल रहे हैं, तो ये बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं। हिस्ट्री का पेपर अगर सही से उठा के देखें तो काफ़ी ठीक ठाक पेपर आया था, तो इतना ज़्यादा तो नहीं कट ऑफ जाएगी इंटरव्यू के लिए, ठीक है। तो you are category में बानवे से छियानवे, ठीक। और एक और चीज़ मैं यहाँ पे कट ऑफ बता रहा हूँ, इसके बाद अगर आपको कुछ भी इसमें गलत लगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं कि सर यहाँ पर आपने ये चीज़ गलत बताई है, ठीक है। तो you are category में बानवे से छियानवे, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में नब्बे से तिरानवे, एससी कैटेगरी में छियासी से नब्बे और एसटी कैटेगरी जो है आपकी उसमें बयासी से पचासी। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो आप लोग अपनी इंटरव्यू की तैयारी कीजिए, ठीक है। हिस्ट्री का हो गया। अब हम लोग एजुकेशन का, शिक्षा शास्त्र का देख लेते हैं। टोटल वैकेंसी है पच्चीस आपकी बालक वर्ग में है और पाँच आपकी बालिका वर्ग में, ठीक है। टोटल तीस वैकेंसी हैं। You are category इक्यासी से चौरासी, एजुकेशन का पेपर भी काफ़ी अच्छा खासा आया था। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का अठहत्तर से बयासी, एससी का बहत्तर से पचहत्तर और एसटी का उनहत्तर से बहत्तर। अगर इतना आपका, इतने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं तो आप लोग मतलब एक तरीके से सेफ जोन में हैं इंटरव्यू के लिए, ठीक है। नेक्स्ट है सोशियोलॉजी। थोड़ा सा जल्दी मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप लोगों को कट ऑफ के बारे में ही जानना है और फालतू की इधर उधर की बकवास करूँगा तो वो टाइम आपका वेस्ट होगा, इसलिए, ठीक है। तो टोटल वैकेंसी, और अगर फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कर दीजिए, उसमें वो चीज़ जो डाउट आपका है वो मैं कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। सोशियोलॉजी समाजशास्त्र में देखिए टोटल वैकेंसी है सड़सठ, यहाँ पे काफ़ी अच्छी है, ठीक है। सड़सठ बालक वर्ग में है, ग्यारह बालिका वर्ग में है समाजशास्त्र में। तो इसमें देखिए you are category नब्बे से पचानवे, ओबीसी अट्ठासी से बानवे, ईडब्ल्यूएस भी अट्ठासी से बानवे, एससी कैटेगरी तिरासी से छियासी और एसटी कैटेगरी अठहत्तर से इक्यासी, ठीक है। अगर इतना आपके क्वेश्चन सही हो रहे हैं तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं और इंटरव्यू के लिए आप लोगों को कॉल आएगी, ये मान के चलिए।
फिर देखिए फिजिकल एजुकेशन मतलब शारीरिक शिक्षा को देख लेते हैं। इसमें टोटल वैकेंसी देखिए ग्यारह बालक वर्ग में है और दो हैं बालिका वर्ग में, ठीक है। तो बालिका वर्ग में थोड़ा सा बालक वर्ग से हाई जाएगा, तो यहाँ पे बालकों का एक तरीके से एवरेज देख लेते हैं। You are category बयासी से पचासी, ओ बी सी का अस्सी से बयासी, ई डब्ल्यू एस भी अस्सी से पचासी और एस सी का पचहत्तर से अठहत्तर और एस टी का बहत्तर से पचहत्तर। इतने क्वेश्चन अगर आपके शारीरिक शिक्षा में ठीक हो रहे हैं तो बालक वर्ग में आपके चांसेस बहुत अच्छे हैं। अगर आप बालिका वर्ग से हैं तो इसमें दो तीन क्वेश्चन अपने मतलब अधिक जा सकती है, ठीक है, ये मान के चलिए आप लोग। नेक्स्ट देखते हैं, इसके बाद कॉमर्स में देखते हैं, इसमें वैकेंसी सिर्फ बालक वर्ग में है, टोटल वैकेंसी है पैंतालीस, ठीक है, पैंतालीस है। और इसका देख लेते हैं कॉमर्स में you are category अगर बयासी से पचासी क्वेश्चन आपके सही हैं, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस में अस्सी से तिरासी क्वेश्चन सही हैं, एस सी कैटेगरी में पचहत्तर से अठहत्तर सही है, S T category, S T category में बहत्तर से पचहत्तर सही है। तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं कॉमर्स मतलब वाणिज्य में, ठीक है। इसमें पैंतालीस टोटल वैकेंसी है सिर्फ बालक वर्ग में, ठीक है। अब एग्रीकल्चर को देख लेते हैं। एग्रीकल्चर में टोटल वैकेंसी अड़तीस है, ये भी बालक वर्ग में ही है सिर्फ। You are category नब्बे से तिरानवे, ओ बी सी छियासी से नब्बे, ई डब्ल्यू एस भी छियासी से नब्बे, एस सी कैटेगरी है वो बयासी से पचासी और एस टी कैटेगरी उन्यासी से इक्यासी। अगर इतने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। हिंदी का देख लेते हैं, बाकी का जल्दी जल्दी देख लेते हैं। हिंदी और इसके बाद वाले जितने भी सब्जेक्ट हैं इसके ऊपर मैं एक वीडियो बना चुका था कल, लेकिन मैंने इसमें भी रख दिया क्योंकि कुछ लोग नए हैं, वो लोग इधर उधर जाएँ, उससे अच्छा यहीं पर देख लेते हैं जल्दी जल्दी, ठीक है। तो पूरा पूरा मैं ऐसे दिखा देता हूँ। You are और ओ बी सी का देखिए, you are का एक सौ पाँच से एक सौ दस, ओ बी सी का सौ से एक सौ पाँच। हिंदी का बहुत ज़्यादा लोग बोल रहे हैं, एक सौ पंद्रह एक सौ बीस बोल रहे हैं, बिल्कुल गलत बोल रहे हैं, ठीक है। एक सौ पाँच से ऊपर नहीं जाएगी, पूरा उम्मीद है एक सौ पाँच से दस से ज़्यादा नहीं जाएगी। एक सौ बीस बीस लोग बोल रहे हैं कि इतने पर होगा, तो इतना नहीं होगा, ठीक है। E B E W S में सौ से एक सौ पाँच, एस सी कैटेगरी पचानवे से सौ, एस टी कैटेगरी बयानवे से पचानवे। तो इस हिसाब से देखें तो हिंदी का भी ठीक ठाक है क्योंकि इसमें वैकेंसी भी बहुत अच्छी है, तीन सौ तिरसठ प्लस सैंतालीस, ठीक है। अब देख लेते हैं अंग्रेजी का। अंग्रेजी का सीधे सीधे आप लोग सभी सभी चीज़ों का एक साथ देख लीजिए। दो सौ उनहत्तर बालक वर्ग में है और अट्ठाईस है बालिका वर्ग में। You are अट्ठासी से तिरानवे, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस पचासी से नब्बे, एस सी कैटेगरी इक्यासी से पचासी और एस टी अठहत्तर से इक्यासी। अगर इतने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं अंग्रेजी में तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं और इंटरव्यू के लिए आपके पास कॉल आएगा। संस्कृत का देख लीजिए, वैकेंसी देखिए दो सौ बत्तीस बालक वर्ग में और चौंतीस जो है वो बालिका वर्ग में है। और इसकी भी एक साथ आप लोग देख लीजिए, you are पचानवे से सौ, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस तिरानवे से अट्ठा अट्ठानवे, एस सी कैटेगरी सत्तासी से बयानवे और एस टी कैटेगरी चौरासी से सत्तासी। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो आप लोग अपनी इंटरव्यू की तैयारी कीजिए। अब गणित का देख लेते हैं। इसमें देखिए टोटल वैकेंसी अट्ठानवे बालक वर्ग में है और मात्र एक बालिका वर्ग में है, ठीक। अब इसको देख लीजिए, you are category में पचासी से नब्बे, ठीक, पेपर काफ़ी अच्छा आया था इसका, इसलिए मैं ये बोल रहा हूँ। ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का तिरासी से अट्ठासी, एससी का पचहत्तर से अस्सी, एसटी का बहत्तर से पचहत्तर, ठीक है। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं। हालांकि काफ़ी लोग इसको पचानवे और सौ से ऊपर भी कह रहे हैं, हालांकि अगर इतना कह रहे हैं तो बस एक बार पेपर उठा के देख लें पीजीटी का, तो पता चल जाएगा कितना कट ऑफ जाएगा, ठीक है। बिना ऐसे तो सबको लगता है कि सौ से ऊपर ही जाएगी, ठीक है। फिजिक्स का देख लेते हैं। फिजिक्स टोटल वैकेंसी 148 प्लस 10 है, मतलब 148 बालक वर्ग में और 10 बालिका वर्ग में है। इसका भी एक साथ ही देख लेते हैं। यूआर पचासी से अट्ठासी, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस तिरासी से छियासी, एससी एससी कैटेगरी अठहत्तर से बयासी और एसटी कैटेगरी पचहत्तर से अठहत्तर। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो फिजिक्स में आपके चांसेस बहुत अच्छे हैं, ठीक है। प्लस माइनस चार क्वेश्चन कर लीजिए बस, इससे ज़्यादा नहीं होगा। केमिस्ट्री में देखिए 160 बालक वर्ग में और 11 बालिका वर्ग में यहाँ पर वैकेंसीज हैं और यहाँ की जो कट ऑफ रह सकती है वो बयासी से छियासी you are, O B C और ई डब्ल्यू एस अस्सी से तिरासी, एस सी कैटेगरी पचहत्तर से अठहत्तर और एस टी कैटेगरी बहत्तर से पचहत्तर। अगर क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो आपके चांसेस बहुत अच्छे हैं यहाँ पर इंटरव्यू के लिए। बायोलॉजी में देख लीजिए टोटल वैकेंसी 108 प्लस छः है, ठीक है। 108 क्वेश्चन यहाँ पे, सॉरी 108 आपके बालक वर्ग में और छः बालिका वर्ग में वैकेंसीज हैं आपकी। तो यहाँ पर देख लेते हैं एक ही साथ, यहाँ पर यू आर चौरासी से अट्ठासी, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस बयासी से पचासी, एस सी कैटेगरी सतहत्तर से इक्यासी और एस टी कैटेगरी चौहत्तर से अठहत्तर, ठीक है। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं बायोलॉजी में तो आप लोग अपने आप को सेफ जोन में मान सकते हैं, ठीक है। ज्योग्राफी में देख लेते हैं, यहाँ पर देखिए बालक वर्ग में बहुत अच्छी वैकेंसी है, ढाई सौ है और आठ बालिका वर्ग में है, ठीक है। इनका जो कट ऑफ देख सकते हैं कितना जा सकता है, तो यू आर अट्ठानवे से एक सौ तीन, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस तिरानवे से अट्ठानवे, एस सी कैटेगरी अट्ठासी से तिरानवे और एस टी कैटेगरी तिरासी से अट्ठासी। अगर इतना आपका कट ऑफ, मतलब इतने क्वेश्चंस आपके सही हो रहे हैं तो आप लोग अपनी इंटरव्यू की तैयारी अपनी रखिए, ठीक है, ये मान के चलिए। सिविक्स का देख लेते हैं, एक सौ तिरपन बालक वर्ग में है और तीस बालिका वर्ग में वैकेंसीज हैं। इसकी देख लेते हैं, एक साथ ही देख लेते हैं, यू आर सत्तानवे से सौ, O B C E W S चौरानवे से छियानवे, एस सी की नब्बे से तिरानवे और एस टी की छियासी से नब्बे। लगभग इतने ही कर, मतलब इतने क्वेश्चंस अगर आपके सही हैं तो कट ऑफ आपकी इतनी ही जाएगी, ये मान के आप लोग चलिए। इकोनॉमिक्स का देख लेते हैं, इकोनॉमिक्स का, ठीक है, अर्थशास्त्र का, ठीक है। टोटल वैकेंसी एक सौ तैंतालीस प्लस अट्ठाईस, एक सौ तैंतालीस बालक वर्ग और अट्ठाईस बालिका वर्ग में है। इनकी सबकी एक साथ देख लेते हैं तो यू आर कैटेगरी अस्सी से पचासी, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस अठहत्तर से तिरासी, एस सी कैटेगरी पचहत्तर से अस्सी और एस टी कैटेगरी बहत्तर से पचहत्तर। अगर इतने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं तो आपने आपको आप लोग सेफ जोन में रख सकते हैं और इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए सभी लगभग सभी सब्जेक्ट की यहाँ पे कट ऑफ है वो मैंने आपको बता दी एक ही वीडियो में। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट रह जाता है या आपको कहीं पर ये वीडियो गलत लगती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं कि सर यहाँ पर आपने ये चीज़ गलत बताई है, ठीक है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।